राम राम जी दोस्तों, welcome to my channel Kannu Digital. दोस्तों आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक इशू आया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप रेड कलर का देख सकते हो एंड यहाँ पर ये इशू है। सो बहुत सारे लोगों के मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारे पेज पर ये इशू आ रहा है, हम इसको कैसे सॉल्व करें, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोगों के पेज में ये आने के बाद मतलब वो अपने पेज पर पोस्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। एंड जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये लिखा हुआ है because your page post are being are being seen by a lot people, we require to complete page publishing authority. If you do not complete it by 25 April 2021 तो you will not be able to post as any of your pages, ठीक है। तो मतलब कि अगर आप अपनी अथॉरिटी को कंफर्म नहीं करते हो, अपनी आइडेंटिटी को कंफर्म नहीं करते हो, तो 25 अप्रैल के बाद आप अपने पेज के ऊपर पोस्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सो कुछ ये एक मतलब अपडेट है, सो आपको ये ठीक करना होगा। एंड बहुत सारे लोगों के पेजेस में ये शो तो हो रहा है, ठीक है, ये जो नोटिस है वो शो तो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे गेट स्टार्ट का बटन नहीं आ रहा है, ठीक है। सो गेट स्टार्ट पर जा कर के आप अपने पेज को आप मतलब ऑथोराइज़ कैसे करेंगे, अपनी आईडी को ऑथोराइज़ कैसे करेंगे वो मैं बताऊंगा। एंड जिसके, जिसके यहाँ पर क्रिएटर स्टूडियो ओपन करने के बाद ये गेट स्टार्टेड का बटन नहीं आ रहा है, उसके लिए क्या मतलब कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करके, सो यहाँ पे गेट स्टार्ट पे आप जब क्लिक करेंगे तो आप एक नेक्स्ट पेज पे पहुँच जाएंगे, ठीक है। सो यहाँ पर हम आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर डायरेक्टली वो पेज खुल गया जो हमें चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर आप नीचे को क्लिक सर्कल करते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं सिक्योर योर अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो आपको यहाँ पर गेट स्टार्टेड का एक बटन मिल रहा है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन आपको ऑन करना होगा। एंड यहाँ पर ये कैसे कैसे कर सकते हो दोस्तों, ऐप के थ्रू कर सकते हो, बट सबसे ज़्यादा जो ईजी है यहाँ पर आप टेक्स्ट मैसेज पे कर दो एंड यहाँ पे कंटिन्यू, जो भी आपका नंबर होगा यहाँ पर आप अपना नंबर डाल दीजिएगा, ठीक है। एंड उसके ऊपर से एक ओटीपी जाएगा, ठीक है। ओटीपी आपको नेक्स्ट वाले सेक्शन में डाल देना है एंड आपकी जो ये आईडी है वो ऑथराइज़ हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों ये वाला ऑप्शन बहुत सारे लोगों के आ, मतलब के फ़ोन में नहीं आ रहा है, जब वो क्रिएटर स्टूडियो ओपन करते हैं तो यहाँ पर गेट स्टार्ट देखने को नहीं मिल रहा है, तो वो इस वाले ऑप्शन तक कैसे पहुँचे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अपनी फेसबुक आईडी ओपन कर लेनी है क्रोम ब्राउज़र में, ठीक है। फेसबुक आईडी ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपका देखने को मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप आ जाओगे जनरल में, ठीक है। तो यहाँ पर जनरल में आने के बाद आइडेंटिटी कंफर्मेशन आपको यहाँ पर व्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। सो यहाँ पर हमने व्यू पे क्लिक कर दिया। व्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नेक्स्ट पेज आ जाएगा। यहाँ पर page publishing authorisation, तो यहाँ पर आपको व्यू पे क्लिक करना है।
सो व्यू पे क्लिक करने के बाद आप उसी पेज पे पहुंच गए हो जो पेज हमने यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करके निकाला था, ठीक है। तो यहीं से आपको अपनी लोकेशन भी कंफर्म करनी है एंड यहाँ पर आपने आपको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी लगा देना है, ठीक है। इससे आपकी जो आइडेंटिटी है वो कंफर्म हो जाएगी। आपको यहाँ पर कोई भी मतलब पिक वगैरह, मतलब आधार कार्ड की, पैन कार्ड की, ये सब कुछ अपलोड नहीं करना है, सिर्फ एक ओटीपी देना है, ठीक है। सो ये चीज़ आप कर लें एंड फिर ये चीज़ कंप्लीट करने के बाद जो ये इशू यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, आप यहाँ पे अपना ओटीपी सबमिट करेंगे, ये इसको ऑथराइज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप एक बार बस रिफ़्रेश कर दीजिएगा, आपकी आईडी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आया होगा कि ये आपको कैसे करना है, ठीक है। सो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी। और जो मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, नीचे लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन ज़रूर दबाना, इससे न्यू वीडियो की अपडेट आपको हमेशा मिलती रहे। सो हम लोग मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम जी।